नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कृषि सुधार कानून को ऐतिहासिक करार देते हुए शनिवार को कहा कि ये कानून हर प्रकार से किसानों को लाभ पहुंचाने वाले और बिचौलियों व दलालों के तंत्र पर प्रहार करने वाले हैं। कृषि सुधारों का विरोध कर रहे राजनीतिक दलों पर निशाना साधते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि पिछली शताब्दी से नियमों व कानूनों से अगली शताब्दी में नहीं पहुंचा जा सकता। उन्होंने कहा, इसीलिए समाज और व्यवस्थाओं में बदलाव के विरोधी जितने भी अपने स्वार्थ की राजनीति करें, देश को आत्मनिर्भर बनने के लिए सुधारों का सिलसिला लगातार चलता रहेगा। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार अगले पाँच दिनों तक बारिश की संभावना है। इसे लेकर विभाग ने अलर्ट जारी किया है। विभाग ने अगले 24 घंटा के दौरान रांची, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज, पूर्वी सिंहभूम और पश्चिमी सिंहभूम में वज्रपात के साथ भारी बारिश की संभावना जताते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। हालांकि मौसम विभाग के अनुसार राज्य के सभी जिलों में अगले चार दिनों तक बारिश की संभावना है। झारखंड के बेरोजगार युवाओं को बेरोजगारी भत्ता के लिए करना होगा इंतजार। झारखंड के बेरोजगारों को भत्ता के लिए अभी और इंतजार करना होगा। राज्य सरकार ने इसके लिए बजट में राशि का प्रावधान तो किया है, लेकिन अभी इस योजना को स्वीकृति नहीं मिल पाई है। बता दें कि इस पर योजना एवं प्राधिकृत समिति के अलावा कैबिनेट की स्वीकृति ली जानी है। स्थिति यह है कि लगभग तीन माह पूर्व विकास आयुक्त की अध्यक्षता वाली योजना प्राधिकृत समिति ने कोविड नाइन्टीन महामारी का हवाला देते हुए श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग को प्रस्ताव वापस लौटा दिया था। बता दें कि वित्तीय वर्ष 2020-21 बजट में किए गए प्रावधान के अनुसार स्नातक पास युवाओं को प्रति वर्ष पाँच हजार जबकि स्नातकोत्तर को सात हजार रुपये भत्ता देना है। झारखंड में आठ सौ सतहत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से साठ, चतरा पाँच, देवघर तीस, धनबाद इकतालीस, दुमका सत्रह, पूर्वी सिंहभूम इकसठ, गढ़वा ग्यारह, गिरिडीह बीस, गोड्डा सोलह, गुमला तेरह, हजारीबाग अठारह, जामताड़ा सत्रह, खूंटी सत्ताईस, कोडरमा तेईस, लातेहार ग्यारह, लोहरदगा सात, पाकुड़ नौ, पलामू तेईस, रामगढ़ सत्ताईस, रांची तीन सौ चौरासी, साहेबगंज छब्बीस, सरायकेला खरसावां चालीस, सिमडेगा आठ तथा पश्चिमी सिंहभूम से पंद्रह मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या छियासी हज़ार दो सौ सतहत्तर है, जबकि चौहत्तर हज़ार छः सौ चार लोग स्वस्थ हुए और सात सौ चौंतीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पैंसठ लाख सैंतालीस हज़ार चार सौ तेरह है, जबकि पचपन लाख छः हज़ार सात सौ बत्तीस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख एक हज़ार आठ सौ बारह की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस पचहत्तर हज़ार चार सौ उनासी मिले हैं, जबकि इक्यासी हज़ार छः सौ पचपन लोग स्वस्थ भी हुए हैं।
झारखंड में शनिवार को पाँच की मौत हुई है, जो रांची से दो, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला से एक एक की मौत हुई है। शनिवार को ग्यारह सौ छिहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं। स्वस्थ मरीज इस प्रकार हैं: बोकारो 115, चतरा 45, देवघर छप्पन, धनबाद 40, दुमका चार, पूर्वी सिंहभूम दो सौ छियालीस, गढ़वा पंद्रह, गिरिडीह बीस, गोड्डा सोलह, गुमला बत्तीस, हजारीबाग छप्पन, जामताड़ा आठ, खूंटी बारह, कोडरमा अठारह, लातेहार पाँच, लोहरदगा पाँच, पलामू सोलह, रामगढ़ चालीस, रांची तीन सौ तिरपन, साहेबगंज चार, सरायकेला खरसावां अड़तीस तथा पश्चिमी सिंहभूम से बत्तीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री हाजी हुसैन का कोरोना से मौत। झारखंड में कोरोना से एक मंत्री की मौत हो गई है। मुख्यमंत्री hemant Soren की सरकार में अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री हाजी हुसैन अंसारी की शनिवार को कोरोना से मौत के बाद राजनीतिक गलियारे में मातम पसर गया है। बता दें कि हाजी हुसैन देवघर के मधुपुर विधानसभा क्षेत्र से झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक थे। बीते दिन कोरोना से संक्रमित होने के बाद उनका रांची के मेदांत अस्पताल में इलाज चल रहा था। ड्राइविंग लाइसेंस बनाने को लेकर आदेश जारी। यदि आप ड्राइविंग लाइसेंस बनाना चाहते हैं तो आपके लिए राहत भरी खबर है। कोरोना महामारी के बढ़ते प्रकोप के कारण ड्राइविंग लाइसेंस नहीं बनाया जा रहा था। बता दें कि छह माह बाद अब ड्राइविंग और लर्निंग लाइसेंस बनाने का काम शुरू होगा। इसे लेकर परिवहन विभाग द्वारा जल्द डीटीओ और संबंधित अधिकारियों को इस संबंध में आदेश जारी कर दिया जाएगा। बता दें कि ड्राइविंग व लर्निंग लाइसेंस पहले की तरह ही बनेंगे, लेकिन कोरोना को देखते हुए व्यवस्था में बदलाव किया जाएगा। ड्राइविंग टेस्ट के दौरान पहले की तरह काफ़ी संख्या में स्लॉट नहीं होंगे, बल्कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए कम संख्या में स्लॉट पर ड्राइविंग टेस्ट लिया जाएगा। जंगल से जलावन के लिए लकड़ी लाने पर नहीं लगेगा शुल्क। झारखंड के जंगलों से जलावन लकड़ी लेने पर परिवहन शुल्क नहीं देना होगा। इसके लिए झारखंड वनोपज नियमावली 2020 में संशोधन कर दिया गया है। राज्यपाल के हस्ताक्षर के बाद 1 अक्टूबर से यह नियमावली पूरे राज्य में लागू हो गई है। बता दें कि पूर्व में जलावन लकड़ी लेने पर पच्चीस रुपये प्रति घन मीटर के हिसाब से शुल्क देना पड़ता था। एनटीपीसी के कोयला भंडार में लगी आग, लाखों लोग खतरे में। झारखंड के हजारीबाग जिला के बड़का गांव में स्थित एनटीपीसी के कोयला भंडार में आग लग गई है। हालांकि अभी यह आग नजदीकी के गांवों या आसपास की कॉलोनियों तक नहीं पहुंची है। इस खनन क्षेत्र के आसपास के कॉलोनियों और ग्रामीण इलाकों के साथ संबंधित कंपनी का कहना है कि यह आग लोगों को नुकसान पहुंचा सकती है। कंपनी के पीआरओ विजय ने एक विज्ञप्ति जारी कर जानकारी दी है। विज्ञप्ति में कहा गया है कि एनटीपीसी के पकरी बरवाडीह कोयला खनन परियोजना में खनन कार्य को रोके जाने के कारण खदान से निकाल कर रखे गए कोयला के भंडार में आग लग गई है।
दुर्गा पूजा, दशहरा, दीपावली और छठ जैसे त्योहारों को देखते हुए दक्षिण पूर्वी रेलवे ने रेलवे बोर्ड को 41 मेल एक्सप्रेस ट्रेन चलाने का प्रस्ताव भेजा है। इन 41 ट्रेनों की सूची में झारखंड के तीन स्टेशनों से खुलने वाली कुल 20 ट्रेनें सम्मिलित है। बता दें कि दक्षिण पूर्व रेलवे के मुख्य यात्री परिवहन प्रबंधक मनोज कुमार ने 1 अक्टूबर 2020 को रेलवे बोर्ड को चिट्ठी भेजी थी। हालाँकि अभी तक इस संबंध में रेलवे बोर्ड ने कोई फैसला नहीं लिया है। बताया जा रहा है कि इन ट्रेनों को चलाने से पहले रेलवे राज्य सरकार के अधिकारियों के संग बैठक करेगी। जापानी भाषा के सर्टिफिकेट कोर्स के लिए मिलने लगे नामांकन फॉर्म। रांची विश्वविद्यालय के institute of foreign language studies के तहत इस अकादमी सत्र से शुरू हो रहे जापानी भाषा के सर्टिफिकेट कोर्स के लिए नामांकन फॉर्म शनिवार से मिलने लगे। इच्छुक छात्र छात्राएँ विश्वविद्यालय के मोराबादी स्थित इंस्टीट्यूट ऑफ लीगल स्टडीज से नामांकन फॉर्म प्राप्त कर सकते हैं। बता दें कि सामान्य और ओबीसी श्रेणी के विद्यार्थियों के लिए नामांकन फॉर्म की कीमत तीन सौ रुपये रखी गई है, जबकि एससी एसटी के लिए दो सौ रुपये है। सरकार के निर्देश को पूजा कमेटियों ने बताया अव्यवहारिक। दुर्गा पूजा को लेकर राज्य सरकार की ओर से जारी निर्देश को अधिकांश पूजा कमेटियों ने अव्यवहारिक बताया है। हालाँकि कमेटियों ने सरकार के कोरोना को लेकर जारी निर्देश, भीड़ मेला नहीं लगाने पर सहमति जताई है, लेकिन प्रतिमाओं के आकार, पूजा पंडाल में सात लोगों के रहने, भोग तथा प्रसाद पर रोक, साउंड सिस्टम नहीं लगाने देने के आदेश को उचित नहीं बताया है। सभी ने सामाजिक दूरी, मास्क तथा सैनिटाइजर का इस्तेमाल कर मां की पूजा करने का समर्थन किया। लातेहार से हैदराबाद ले जाई जा रही चौदह लड़कियों को आरपीएफ ने छुड़ाया। रांची रेलवे स्टेशन की आरपीएफ टीम ने दरभंगा सिकंदराबाद ट्रेन से हैदराबाद ले जाई जा रही चौदह लड़कियों को तस्करों के चंगुल से छुड़ाया है। इन सभी लड़कियों को आरपीएफ ने रांची रेलवे स्टेशन से बरामद किया। बता दें कि यह लड़कियाँ लातेहार जिला के मनका थाना क्षेत्र की रहने वाली हैं। पुलिस ने बरामद लड़कियों को आगे की कार्रवाई के लिए कोतवाली थाना प्रभारी के सुपुर्द कर दिया है। कृषि सुधार बिल लाभकारी, अर्जुन मुंडा। जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कृषि सुधार अधिनियम को किसानों के हित में बताया है। शनिवार को रांची में भाजपा प्रदेश मुख्यालय में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि इस अधिनियम में जो प्रावधान किए गए हैं, इससे किसानों की आर्थिक स्थिति अच्छी होगी और वह देश की अर्थव्यवस्था में हिस्सेदार बन सकेंगे। विभागों के कामकाज से असंतुष्ट मुख्यमंत्री करेंगे मैराथन बैठक। मुख्यमंत्री hemant Soren विभिन्न विभागों के वरीय अधिकारियों संग कामकाज की समीक्षा करेंगे। बता दें कि मंगलवार से इसकी शुरुआत होगी। यह सिलसिला लगातार तीन दिन तक चलेगा। इस दौरान विभागीय अधिकारियों को दिए गए टास्क का भी रिव्यू होगा। समीक्षा बैठकों का मुख्य focus ease of doing business पर होगा। इस बाबत केंद्र द्वारा दिए गए गाइडलाइन और उनके अनुरूप कार्रवाई की समीक्षा होगी।
लोहरदगा उपायुक्त ने अधिक से अधिक मजदूरों को काम देने का निर्देश दिया। लोहरदगा उपायुक्त दिलीप कुमार टोप्पो की अध्यक्षता में शनिवार को विकास योजनाओं की समीक्षा की गई। इसमें मनरेगा, बिरसा हरित ग्राम योजना, प्रधानमंत्री आवास जैसी योजनाओं की समीक्षा की गई। बता दें कि मनरेगा दिवस बढ़ाने का निर्देश उपायुक्त द्वारा सभी प्रखंड विकास पदाधिकारियों को मानव दिवस बढ़ाने का निर्देश दिया गया। उपायुक्त ने कहा कि अधिक से अधिक मजदूरों को काम दिया जाए। देवघर एसपी ने अपराध नियंत्रण को लेकर की बैठक। पुलिस अधीक्षक अश्विनी कुमार सिन्हा ने शनिवार को अपराध नियंत्रण को लेकर वरीय पुलिस अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में एसपी ने साइबर अपराध एवं अन्य सभी अपराध नियंत्रण के लिए स्पष्ट निर्देश दिए हैं। एसपी ने अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी, डीएसपी, इंस्पेक्टर इंचार्ज, थाना प्रभारियों को अविलंब अपराध नियंत्रण संबंधी सख्त निर्देश देते हुए कहा कि वे अपने अपने अधीनस्थ क्षेत्रों में विशेष एवं अविशेष लंबित कांडों का शीघ्र निष्पादन करें। धनबाद जिला के सभी बीडीओ, सीओ, बाल विकास परियोजना पदाधिकारियों को निवास स्थान का पता देने का निर्देश। धनबाद डीसी उमा शंकर सिंह ने सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी, अंचल अधिकारी तथा बाल विकास परियोजना पदाधिकारियों को अपना आवास पता 24 घंटा के अंदर उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। इस संबंध में उपायुक्त ने कहा है कि सरकार के निर्देशानुसार क्षेत्रीय पदाधिकारियों को अपने अपने प्रखंड मुख्यालय में निवास स्थान करना आवश्यक है। देवघर उपायुक्त ने जल मिशन रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। देवघर उपायुक्त ने शनिवार को जल जीवन मिशन रथ को हरी झंडी दिखाकर समाहरणालय परिसर से जिला के सभी प्रखंडों व पंचायतों के लिए रवाना किया। मौके पर उपायुक्त कमलेश्वर प्रसाद सिंह ने बताया कि इस योजना के तहत 2024 तक सरकार द्वारा जिला के ग्रामीण इलाकों में हर एक घर में पीने के पानी का कनेक्शन देगी। झारखंड का तीसरा धूम्रपान मुक्त जिला खूंटी। खूंटी जिला तंबाकू नियंत्रण समन्वयक समिति डीटीसीसीसी की बैठक शनिवार को समाहरणालय सभागार में आयोजित की गई। इस दौरान उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में धूम्रपान मुक्त घोषणा समारोह का आयोजन किया गया। समारोह में जिला के सभी वरीय अधिकारियों ने धूम्रपान मुक्त घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए। वहीं उपायुक्त ने संपूर्ण जिला को धूम्रपान तंबाकू मुक्त बनाए रखने की अपील की। नीति आयोग की ताज़ा रैंकिंग में झारखंड के रामगढ़ जिला को मिला चौथा स्थान। नीति आयोग के द्वारा किए गए ताज़ा रैंकिंग में रामगढ़ जिला को चौथा स्थान प्राप्त हुआ है। यह जिले के लिए गौरव की बात है। डीसी संदीप सिंह ने शनिवार को नीति आयोग के रैंकिंग को मीडिया के साथ साझा किया। उन्होंने बताया कि नीति आयोग के द्वारा पूरे देश में कुल 112 जिला को चिन्हित किया गया है। यह सभी वैसे जिले हैं जहां पर शिक्षा, स्वास्थ्य, कृषि एवं अन्य क्षेत्रों के विकास हेतु विशेष ध्यान देने की जरूरत है।
पलामू जिला में हर घर को नल के माध्यम से होगी जल आपूर्ति। डीडीसी पेयजल एवं स्वच्छता प्रमंडल पलामू की ओर से संचालित जल जीवन मिशन के तहत पलामू जिला के हर घरों तक पानी पहुंचाई जाएगी। इसके लिए प्लान तैयार की जा रही है। नल के माध्यम से जल पहुंचाने से आमजनों को काफ़ी सुविधा होगी और यह लोगों के लाभदायक सिद्ध होगा। यह बातें शनिवार को उप विकास आयुक्त शेखर जमुआर ने कही। झारखंड मुद्रा मोचन पार्टी है हेमंत सरकार, रघुवर दास। पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने कहा कि झारखंड में ट्रांसफर पोस्टिंग से लेकर अवैध धंधे मौजूद सरकार के संरक्षण में फल फूल रहा है। झामुमो अब झामुमो नहीं रहा, अब यह मुद्रा मोचन पार्टी बनकर राज्य का दोहन कर रही है। हेमंत सरकार धर्मांतरण शक्तियों की कठपुतली की तरह काम कर रही है। धन्यवाद। हमें आप कमेंट बॉक्स में सुझाव दें कि सरकार को झारखंड के बेरोजगार युवाओं को बेरोजगारी भत्ता के लिए क्या कदम उठाना चाहिए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथियों के साथ शेयर भी करें। Thank you.